तो सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ये मिर्चें ली हैं। ये मिर्चें आपको मार्केट से इजीली मिल जाएंगी। इसका जो हम पिछला सिरा है उसे कट कर लेंगे और इसे मैंने ऐसे यहाँ पे गोल गोल कट कर लिया है। आप इसे जैसे मर्जी कट कर सकते हैं। मिर्च को यहाँ पे अब हम कट कर चुके हैं। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस शुरू करेंगे। उसके लिए आप कढ़ाई लें और कढ़ाई में आप डालें एक कटोरी बेसन। बेसन को यहाँ पे हम हल्का सा कलर बदलने तक भून लेंगे, जब तक इसमें खुशबू ना आनी शुरू हो जाए। यहाँ पे कई रेसिपीज़ में आप देखेंगे ऐसे ही बेसन को बाद में तड़के में भुना जाता है। अब यहाँ पे उसी कढ़ाई को हम हल्का सा साफ़ कर लेंगे और उसमें मैं डालूंगी दो चम्मच तेल। तेल को आप यहाँ पे अच्छे से गर्म कर लें। तेल में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, जिसे मैंने चॉप कर लिया था। इसे जो है आप अच्छे से एक दो मिनट के लिए फ्राई कर लें। फिर इसमें मैं डालूंगी दो प्याज, जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया था। तो यहाँ पे आप चाहे तो प्याज को लंबा लंबा भी कट करके डाल सकते हैं और इसे भी हम यहाँ पे अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे जो प्याज है वो अच्छे से भुन चुका है, आप देख सकते हैं। और इसे आप अच्छे से यहाँ पे दोबारा मिक्स कर लें। और अब आप इसमें डालें हल्दी। यहाँ पे मैं एक चम्मच हल्दी डाल रही हूँ। उसी के साथ इसमें अब हम डालेंगे लाल mirch powder, भुना हुआ jeera powder और थोड़ा सा dhaniya powder. वैसे ये जो mirchi होती है वो बिल्कुल भी spicy नहीं होती। और इसमें आप स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। अब इन मसालों को आप फ्लेम को लो करके अच्छे से मिक्स कर लें। और अब हम इसमें डालेंगे हमारी मिर्च। ये जो मिर्च है, जैसे कि मैंने आपको बताया, बिल्कुल भी spicy नहीं होती है, तो आप इसमें लाल मिर्च और हरी मिर्च जैसे मर्जी डाल लें। इसे आप यहाँ पे अच्छे से मसालों के साथ जो है मिक्स कर लें। इसे पकने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। सो ढक के आप इसे सॉफ्ट होने तक पका लें। तीन चार मिनट में जो है मेरी मिर्च अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अब इस प्रोसेस में आप इसे दोबारा से यहाँ पे एक बार हिला लें और अब आप इसमें डाल दें भुना हुआ बेसन। यहाँ पे कुछ लोग बेसन कच्चा इस स्टेप में डालते हैं और बाद में इसे भूनते हैं सब्ज़ी के साथ, बट यहाँ पे मैंने पहले ही भून लिया था ताकि मुझे डाउट ना रहे कि कहीं बेसन कच्चा ना हो। तो यहाँ पे आप इसे मिक्स कर लें अच्छे से और इसे ढक के एक दो मिनट के लिए और पका लें। एक दो मिनट के बाद आप देखेंगे बेसन बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है। और इस सब्ज़ी को दोबारा अच्छे से आप मिक्स कर लें और आपकी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। ये mirch ki sabji बहुत ही टेस्टी लगती है। सो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। सो ऐसी और भी रेसिपीज़ को देखने के लिए आप मेरे चैनल के साथ ज़रूर जुड़ें। अब मैं आपसे मिलूंगी मेरी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.